Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज 23 जनवरी को RRB NTPC के फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो चुका है और इसके सभी जीके जीएस के क्वेश्चन जो हमारे पास आ चुके हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन जो आए हैं वो 100% ऑथेंटिक हैं। किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आप उस क्वेश्चन का सीरियल नंबर ज़रूर बताइएगा कि उस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, और अगर आपको कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी याद आता है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए, क्योंकि जब शाम को सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस कराया जाएगा चार बजे के बाद, तो आपको फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों का एक कंबाइंड जो है वो PDF दिया जाता है। वो PDF हमारे एंड्रॉयड ऐप पर अवेलेबल होता है, जिसको आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दिया हुआ है। जिन लोगों ने पहले से इंस्टॉल किया हुआ है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको जाना कहाँ पर है ऐप के अंदर, जब आप ऐप इंस्टॉल कर लेंगे, लॉगिन कर लेंगे, एक ही बार लॉगिन करना होता है, उसके बाद लॉगआउट जब तक नहीं करेंगे वो लॉगिन ही रहेगा। तो लॉगिन करने के बाद आपको सबसे पहले जाना है PDF टैब के अंदर जाना है। PDF और एक क्विज टैब है, उसके अंदर जाएंगे, वहाँ पर आपको दो कैटेगरी मिलेगी, ऊपर में क्विज मिलेगी, ठीक है, और नीचे में जो है वो PDF मिलेगा। तो PDF वाले सेक्शन में नीचे वाले में चार सेक्शन है, जिसके अंदर एक सेक्शन प्रीवियस ईयर पेपर है, ठीक है। उस पर क्लिक करेंगे तो आपको RRB NTPC का जो है आपको ये सारा PDF मिल जाएगा। अब तक जितनी भी एनालिसिस हुई है सभी का PDF वहाँ पर अवेलेबल है, आप उसको वहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो आज सेकंड फर्स्ट शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया है वो इस तरह से है। पहला प्रश्न है, सेंधा नमक का खनिज नाम पूछा गया है। तो देखिए ये रॉक साल्ट के नाम से भी जाना जाता है, हेलाइट सोडियम क्लोराइड भी इसको कहा जाता है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक क्या है? तो आप सबको पता है फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण के लिए जो आवश्यक है जल, खनिज लवण, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा, ठीक है। तो जल तो चाहिए चाहिए, वो पौधे जड़ से ले लेते हैं, खनिज लवण भी ले लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो उनको चाहिए जो वातावरण से लेते हैं, और एनर्जी भी चाहिए, ठीक है। ये जो है वो सूरज की तरफ से भी इनको मिल जाती है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश भी चाहिए होता है, सूर्य का प्रकाश भी चाहिए फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है, सूर्य का प्रकाश। अगला सवाल आपसे पूछा गया, इनमें से क्या पर्यावरण को दूषित नहीं करता है, और ऑप्शन जो है वो इस तरह से दिया गया था, ओजोन परत की बढ़ती मात्रा। तो देखिए ओजोन परत की जो मात्रा बढ़ेगी तो ये प्रदूषण को, वातावरण को यानी पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करेगी। इसके बाद है सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? तो देखिए ये किससे कैसे पूछा गया, विश्व की अगर बात करें तो ये बुर्ज खलीफा इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद है राजस्थान की फड़ जो है वो किस प्रकार की कला है? राजस्थान में एक फड़ कला है, उसको पूछा गया कि किस प्रकार की वो कला है। तो ये जो फड़ है वो लोक चित्रकला, ये एक प्रकार की चित्रकला है, लोक चित्रकला इसको कहा जाता है। 2019 में सुरक्षा परिषद का सदस्य कौन नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ऑप्शन में मलेशिया दिया गया था। इसके बाद है CSIR की जो फुल फॉर्म पूछी गई है, CSIR की फुल फॉर्म होती है council of scientific and industrial research. इसके बाद देखिए CSIR का मुख्यालय कहाँ पर है ये आप सभी कमेंट कीजिए, और इसकी स्थापना कब हुई थी ये आप सबको कमेंट करना है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है और इसकी स्थापना कब हुई थी। इसके बाद है भारत छोड़ो आंदोलन के समय अरुणा आसफ अली ने कहाँ पर झंडा फहराया था, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो ग्वालियर टैंक मैदान में फहराया था, ये कहाँ पर है, मुंबई में। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखित वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत कहाँ से लिया गया था, तो ये आनंद मठ से लिया गया था। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी दोनों एक ही चीज़ है, तो यहाँ पर आप याद रखिएगा आनंद मठ से लिया गया है वंदे मातरम, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखिए अगला है यहाँ पर अंकलेश्वर तेल शोधन कारखाना कहाँ पर स्थित है, तो ये भरूच गुजरात के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है 1936 का कांग्रेस का अधिवेशन किस गाँव में हुआ था, तो ये हमने आपको बताया हुआ था ये, क्योंकि ये पहली बार किसी गांव के अंदर हुआ था और वो आंसर आपको याद रखना था फैजपुर, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। अधिवेशन से संबंधित सभी क्वेश्चंस आपको यहाँ पर इस आई बटन पर जो वीडियो है ये मिल जाएगी। यहाँ पर कांग्रेस के जितने भी इंपॉर्टेंट अधिवेशन हैं उन सभी को हमने यहाँ पर बताया हुआ है। यानी पहली बार स्वराज शब्द का इस्तेमाल कब हुआ, पहली बार स्वदेशी का शब्द का इस्तेमाल कब हुआ, पहली बार पूर्ण स्वराज का सवाल का जो वर्ड है वो कब इस्तेमाल किया गया, किस अधिवेशन में, ये सारी जानकारी आपको वहाँ पर मिलेगी। पहली महिला कौन बनी, ठीक है, पहली भारतीय महिला कौन बनी अध्यक्ष, ये सभी आपको, पहले मुस्लिम कौन थे जो इसके कांग्रेस के अध्यक्ष बने, ऐसे कई सारे प्रश्न जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उन सभी प्रश्नों को उस आई बटन पर आप जरूर देखें जो वीडियो का लिंक मैंने दिया है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित पंचवर्षीय योजना कौन सी पंचवर्षीय योजना थी, तो वो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी, पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित थी। इस तरह से जितनी भी पंचवर्षीय योजना है, जैसे फर्स्ट पंचवर्षीय योजना है वो किसके मॉडल पर बेस्ड थी, ये सभी चीज़ें आप याद रखिए, ठीक है। जितनी भी पंचवर्षीय योजना अगर वो किसी मॉडल पर आधारित है तो उस व्यक्ति का नाम आपको याद रखना है, और वो पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई ये भी आपको याद रखना है, क्योंकि पंचवर्षीय योजना से क्वेश्चन अब लगातार देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद सवाल पूछा गया अक्टूबर 2020 तक कुल कितने अनुच्छेद हैं। देखिए इसमें कई लोगों को मतभेद हो सकता है, ठीक है, अलग-अलग आंसर आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पर मूल अनुच्छेद की बात करें तो मूल रूप से जब संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और वो अभी भी तीन सौ पंचानवे हैं, लेकिन इसमें कई ऐसे भाग जोड़े जा रहे हैं, जैसे भाग क जोड़ दिया गया, ख जोड़ दिया गया, तो इस तरह से जब संशोधन होते हैं तो अलग-अलग चीज़ें जोड़ी जा रही हैं, जिसकी वजह से जोड़ते हुए अब तक टोटल जो है वो 470 अनुच्छेद हो चुके हैं। तो आप इस चीज़ को समझिए, ये जोड़ा गया तो इतना हुआ है, मूल रूप से तीन सौ पंचानवे है। क्वेश्चन किस तरह से पूछा था, ऑप्शन क्या था, यहाँ पर हमें नहीं पता है, तो आप लोग कमेंट करके बताइए। इनमें से सुपर कंप्यूटर कौन सा है, ऐसा क्वेश्चन दिया गया था, उसमें परम 6000, परम 8000 ये ऑप्शन में था। तो देखिए परम 8000 जो है ये सुपर कंप्यूटर है, ये पहला सुपर कंप्यूटर है भारत का, ये आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए सागा दो बीस पूछा गया था कि क्या है या किससे संबंध है, तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा जो है ये भारत का सबसे तेज सुपर, सुपर कंप्यूटर जो है ये, ये किसने बनाया? भारत के अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने बनाया है, ठीक है। ये उसके द्वारा बनाया गया पूछा गया था कि इस पर बेस्ड है, तो सुपर कंप्यूटर है वो एक प्रकार का। इसके बाद अगला यहाँ पर पूछा गया है कि दो, 2022 में, अ, फुटबॉल विश्व कप कहाँ पर होगा, तो ये आंसर होगा कतर। इसके बाद पूछा गया डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा के नाम पर कौन सा हवाई अड्डा जाना जाता है, यानी इनका जो नाम चेंज हुआ है इसका, तो ये सोने गांव हवाई अड्डा है, ये नागपुर महाराष्ट्र में है। एक्चुअली ये हवाई पट्टी है, ठीक है। यही क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है कि इसका जो पुराना नाम है वो किस नाम से जाना जाता है, तो सोने गांव हवाई अड्डा नागपुर महाराष्ट्र में। तात्या टोपे ने किस स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया था? तो तात्या टोपे ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लिया था। इसी तरह से आपको याद रखना है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जो बिहार के नेता थे वो कौन थे? वीर कुंवर सिंह। वीर कुंवर सिंह बिहार की तरफ से जो भाग लिया था इनका नाम था। इसी तरह से रानी लक्ष्मीबाई ने भाग लिया था, ठीक है। कानपुर से किसने भाग लिया था ये आपको कमेंट करना है। कानपुर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लिए किसने भाग लिया था ये कमेंट कीजिए आप सभी। इसके बाद यूपीयू का फुल फॉर्म पूछा गया है, यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन इसको कहा जाता है। इसके बाद इसरो के संस्थापक पूछा गया है, तो इसरो के संस्थापक का नाम विक्रम साराभाई है, ठीक है, विक्रम साराभाई। और इसी विक्रम साराभाई जी के नाम पर दो हज़ार जब ये, अ, चंद्रयान टू जो भेजा गया था, लॉन्च किया गया था चंद्रयान टू, ठीक है, तो इसके लैंडर का जो, अ, रोवर का जो नाम है वो विक्रम रखा गया था, ठीक है, विक्रम रखा गया था किनके नाम पर? इन्हीं के नाम पर रखा गया था। इसके बाद अरनमुला नौका दौड़ ये किस राज्य से संबंधित है? तो ये जो बोट रेस है ये पूछा गया था, ये केरला की बोट रेस होती है, ये केरल इसका आंसर हो जाएगा, केरल राज्य से संबंधित है ये अरनमुला नौका दौड़ बोट रेस, आप इसको समझिए। अरनमुला बोट रेस जो है वो किस राज्य से संबंधित है? केरल से संबंधित है। इसके बाद पूछा गया है दूसरा सबसे ज्यादा पेट्रोलियम उत्पादक देश कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, नॉर्वे, कतर, यूएई और वेनेजुएला। ये चारों ऑप्शन एग्जाम के अंदर आपसे दिए गए थे और इसमें पूछा गया था कि दूसरा सबसे ज्यादा पेट्रोलियम उत्पादक देश कौन सा है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था अहमदनगर की रानी कौन थी जिसने अकबर से युद्ध किया था? तो अहमदनगर का युद्ध हुआ था अहमदनगर और अकबर के बीच, ये अहमदनगर का की रानी और अकबर के बीच, अहमदनगर की रानी का नाम चांद बीबी था। चांद बीबी ने इसमें अकबर को हराया था, ठीक है, याद रखिएगा चांद बीबी और अकबर के बीच ये युद्ध हुआ था, तो याद रखिएगा अहमदनगर की रानी थी चांद बीबी। तो ये सारे क्वेश्चंस हमने देखे जो फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है। सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस अभी नहीं आए हैं। सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस हम आपको जैसे ही एग्जाम खत्म होता है उसके बाद आपको सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस मिलेगा। Thank you so much आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.